अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपना jewellery shopping haul share कर रही हूँ। आप में से जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हैं उनके साथ मैंने अपनी एक स्टोरी शेयर की थी कि Ottoman ज्वेल्स पे सेल लग गई थी फ्लैट फिफ्टी परसेंट ऑफ, और मैंने उस सेल को अवेल किया और अपने लिए मज़े की ज्वेलरी ऑर्डर की है। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने अपने लिए कौन सी चीज़ें परचेज़ की हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी jewellerycollection कैसी लगी। सबसे पहले बात कर रहा हूँ कि Ottoman ज्वेल्स एक फेमस ज्वेलरी ब्रांड है। इनकी ज्वेलरी तुर्किश कलेक्शन से इंस्पायर्ड है, बहुत ही प्यारी कलेक्शन होती है। इनकी पैकेजिंग देखिए, बहुत ही प्यारी पैकेजिंग है। ये मेरा फर्स्ट ऑर्डर है Ottoman ज्वेल्स से। मैं फ़र्स्ट टाइम अपने लिए आ, मैंने Ottoman ज्वेल्स पे ऑर्डर प्लेस किया और सबसे पहली चीज़ जो मैंने अपने लिए ऑर्डर की, ये कॉइन चेन ब्रेसलेट ऑर्डर किया है। बहुत ही प्यारे लगती हैं मुझे इस तरह की ज्वेलरी, अच्छी लगती हैं, पहन के बहुत ही प्यारा लगता है, थोड़ा सा एंटीक ही मुझे लुक आता है। फेमस दूसरी रेगुलर ज्वेलरी से हटके होती है। मुझे रिस्ट वॉचेस पहनना, ब्रेसलेट्स वेयर करना या you know कड़ा वेयर करना बहुत अच्छा लगता है। तो फर्स्ट थी ये कॉइन चेन ब्रेसलेट। अब मुझे प्राइस इनकी बिल्कुल याद नहीं है, मैं इसका इंस्टाग्राम हैंडल डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप इनकी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। और एक बात, आ, सेल ख़त्म हो गई है तो इनकी प्राइसेस फिर से हाई हो गई हैं या ओरिजिनल प्राइसेस हैं। सेकंड, मैंने अपने लिए ये ब्रेसलेट ऑर्डर किया था। जस्ट लुक एट this, बहुत ही प्यारा ब्रेसलेट है। मैंने काफ़ी लोगों को ये पहने हुए देखा आ, और मेरा ब्लॉगर्स को भी पहने हुए देखा, तो मेरा दिल चाहा मैं भी ऑर्डर कर दूँ। बहुत अच्छी लगती है इस तरह की ज्वेलरी। आप एक प्रॉपर ड्रेसिंग के साथ में प्रॉपर ज्वेलरी वेयर करें और you good to go, बहुत अच्छे लगते हैं। ये था जी सेकंड ब्रेसलेट। आप में से जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे, काइंडली फॉलो कर ले, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और तीसरी चीज़ जो मैंने अपने लिए ऑर्डर की, ये थर्ड ब्रेसलेट है। ऑर्डर तो मैं अपने लिए एंकलेट्स भी करना चाह रही थी और रिंग्स भी करना चाह रही थी, बट वो आउट ऑफ स्टॉक थे और मुझे ये तीन चीज़ें अवेलेबल थी, सो मैंने इनका ऑर्डर प्लेस कर दिया। I think total bill मेरे पास में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का था विद डिलीवरी चार्जेस, और इनकी क्या प्राइस थी आफ्टर सेल याद नहीं। So this is the jewellery that I have bought from Ottoman Jewels. मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ज्वेलरी कैसी लगी, क्या आपने अपने लिए Ottoman ज्वेल्स से कोई ऑर्डर प्लेस किया। I'll see you in the next video. Till then, Allah Hafiz, take care.